नमस्कार दोस्तों, आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। जय श्री शंभु दोस्तों, जय श्री कृष्ण। हिंदू पंचांग के अनुसार महीने के शुक्ल पक्ष की पंद्रहवीं तिथि को पूर्णिमा कहा जाता है। माघ माह की पूर्णिमा तिथि को माघी पूर्णिमा के नाम से भी जाना जाता है। दिन किया हुआ स्नान, दान और जप काफ़ी फलदायी माना जाता है। कई लोग पूरे माघ मास में स्नान करते हैं, जो पौष मास की पूर्णिमा से शुरू होकर माघ मास पूर्णिमा तक का होता है। ऐसी मान्यता है कि माघ स्नान करने से सुख, सौभाग्य, धन, दान, संतान और मोक्ष की प्राप्ति होती है। इस दिन कई दुर्लभ शुभ योग एक साथ बन रहे हैं। शास्त्रों के अनुसार ऐसी मान्यता है कि माघ मास में देवता पृथ्वी पर आते हैं और मनुष्य का रूप धारण कर प्रयाग में स्नान दान करते हैं। इसलिए माघ पूर्णिमा के दिन प्रयाग में त्रिवेणी स्नान दान करना बेहद फलदायी बताया जाता है और शुभ माना जाता है। मोक्ष की प्राप्ति होती है, इससे सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। तो इस दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर सूर्योदय से पूर्व किसी भी जलाशय में या नदी में, कुआं बावड़ी में स्नान करना चाहिए, या फिर आप घर पे स्नान कर रहे हैं तो नहाने के पानी में गंगा जल डालकर स्नान करना चाहिए। साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करें, काले या नीले कपड़े नहीं पहनना चाहिए इस दिन। सबसे पहले सूर्य भगवान को एक लोटा जल तांबे के लोटे में लाल फूल अक्षर डालकर सूर्य मंत्र बोलते हुए डालें। ओम सूर्याय नमः, ओम आदित्याय नमः, ओम भास्कराय नमः, तीन बार जल डालें। इसके पश्चात व्रत का संकल्प लें। भगवान विष्णु की विधि विधान से पूर्व पूजा अर्चना करनी चाहिए। भगवान को पीली चीजें अति प्रिय है तो हल्दी अवश्य लगाएं। केसर मिला हुआ खीर आप भोग लगा सकते हैं। पीला फल, पीला फूल का माला चढ़ा सकते हैं। कथा अवश्य करनी चाहिए, कथा सुननी चाहिए, सुनाना चाहिए। इसे कहते हैं कि विष्णु भगवान की कृपा प्राप्त होती है। इसके बाद आरती करें, क्षमा प्रार्थना मांगे। बाद में ब्राह्मणों को भोजन कराएं। अपनी यथाशक्ति जितना सामर्थ्य हो उसके अनुसार आप दान दक्षिणा अवश्य देना चाहिए। विशेष रूप से काले तिल का दान, गुड़ का दान अवश्य करें। काले तिल से हवन करें, तर्पण अपने पितरों के निमित्त कर सकते हैं। जलाहार पूरे दिन या एक बार फलाहार करें और पूरा दिन स्मरण करते रहें। विष्णु भगवान के मंत्रों का जप करें, विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें, चालीसा करें। और आप जब चंद्रमा निकाला है शाम को, उसके बाद सफ़ेद मिठाई का भोग लगाएं और चंद्रमा को अर्घ देकर आप व्रत खोल सकते हैं। इस दिन नमक नहीं खाना चाहिए। माघ पूर्णिमा का कथा श्रवण अवश्य करें, सुने या सुनाएं। इससे के अनुसार एक बार की बात है, नर्मदा नदी के तट पर सुब्रत नामक विद्वान ब्राह्मण रहते थे। उनका स्वभाव अत्यंत ही लालच भरा था। वो किसी भी तरह धन कमाना चाहते थे। ऐसा करते करते समय बीतते गया और वो कई बीमारियों से ग्रसित हो गए और समय से पूर्व ही वृद्ध दिखाई देने लगे। एक दिन उन्हें अंतर्ज्ञान हो, पूरा जीवन तो धन कमाने में बिता दिया, अब जीवन का उद्धार कैसे होगा? वो सोचने लगे। तभी उन्हें स्मरण हुआ, माघ माह में स्नान का महत्व बताने वाला एक श्लोक याद आया उन्हें। उन्होंने स्नान का संकल्प लिया और वो विद्वान ब्राह्मण नर्मदा नदी में स्नान करने लगे। करीब नौ दिनों तक स्नान करने के बाद ब्राह्मण की तबीयत ज़्यादा खराब हो गई और मृत्यु का समय आ गया। तब वो सोचने लगे कि मैंने तो अपना जीवन में कोई सत्कर्म नहीं किया है, तो मरने के बाद उन्हें नरक का दुख भोगना होगा। लेकिन माघ मास में स्नान के कारण उन्हें मोक्ष की प्राप्ति हुई। ये तो आप कथा सुने या सुनाएं, आपको श्री हरि की कृपा के साथ साथ लक्ष्मी की भी कृपा प्राप्त होगी।